हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं 29 जुलाई 2024 के जितने भी करंट अफेयर्स बनते हैं, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको सभी करंट अफेयर्स की पूरी जानकारी मिल सके। साथ ही साथ अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की डेली करंट अफेयर्स की अपडेट आप तक पहुँच सके। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। Host fourth international physics olympiad 2024। तो fifty fourth international physics olympiad 2024 हुई है अभी हाल ही में, उसको किस नेशन ने होस्ट किया है? तो इसे किया गया है ईरान के द्वारा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। इसमें इंडिया ने दो गोल्ड और तीन सिल्वर मेडल जीते हैं और जो देश पहले नंबर पर रहा है मेडल टैली में वो है चाइना, दूसरे पे रहा रशिया और तीसरे पे रहा Romania. Next question is in 2023-2024 India's coal production surged by what percent? India की जो कोल प्रोडक्शन है 2023-24 के दौरान कितनी जो है वो बढ़ी है, कितनी जो है उसमें इंक्रीमेंट हुआ है? ये हुआ है ग्यारह पॉइंट छः पाँच प्रतिशत का। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। Which day is celebrated as the international tiger day? International tiger day जो है वो कब मनाया गया? ये मनाया गया 29 जुलाई को। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। Who has been appointed as governor of Sikkim? तो सिक्किम के नए गवर्नर जो हैं किसे अपॉइंट किया गया है? किया गया है ओम प्रकाश माथुर को। Next is which day is celebrated as the international O R S day? International O R S day जो है ये मनाया गया 29 जुलाई को। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। India's steel production to surpass 300 million tons by which year? तो किस ईयर में, किस साल में इंडिया की जो स्टील प्रोडक्शन होगी वो क्रॉस कर जाएगी 300 मिलियन मिलियन टन्स को? तो ये होगा आपका आंसर 2030 में। 2030 बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। Next is who has been declared the winner of Venezuela's presidential election by the National Electoral Council? तो जो इलेक्शन कंडक्ट करवाती है उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है वेनेजुएला में नेशनल इलेक्टोरल काउंसिल। तो इनके द्वारा किसे जो है वेनेजुएला का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का विनर घोषित किया गया है? तो ये किया गया है निकोलस मैडुरो को और बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये लगातार तीसरी बार जो है प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीते हैं। Next is India sign their first ever cultural property agreement with which country? ये इंडिया ने साइन किया है यूएसए के साथ। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। जो भी आप इलीगल तरीके से जो आर्टिफैक्ट्स होती हैं, जो मूर्तियां होती हैं, जो इंडियन कल्चर से रिलेटेड रिलेटेड चीज़ें हैं जिनको इलीगली ले जाया गया है विदेशों में, उसको वापस लाने के लिए जो है ये कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट किया गया है यूएसए के साथ। Next is who has been appointed as chairman and managing director of S I D B I? तो इसका जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है वो है मनोज मित्तल। बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है।
Next is the Chandigarh metro rail project will be managed by the Chandigarh metro rail project इसे अप्रूव किया जा चुका है। इसे किसके द्वारा मैनेज किया जाएगा? तो ये किया जाएगा चंडीगढ़ मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के द्वारा। तो ये था गाइस आज की इस वीडियो में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। Thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।